सब्सक्राइब कीजिए इस्टार इंडिया टेक्नोलोजी चैनल को और बेल आइकन दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चलिए दोस्तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि iMobile एप में लॉग इन पिन को किस परकार से चेंजि किया जाता है इसके लिए हम iMobile एप को ओपन कर लेते हैं और यहां पर लॉग इन कर देते हैं जैसे आप लॉग इन करेंगे तो कुछ इस परकार से बेज ओपन हो जाएगा यहां पर आपको 3 टैप पे किलिक कर देना है नीचे एक ओप्सन आजाएगा आपके पास Change Login Pin तो इसके उपर आपको किलिक करना है जैसे आप इसके उपर किलिक करेंगे तो यहां पर आपको Current Pin एंटर कर देना है सबसे उपर वाले ओप्सन में यहां पर आपको New Pin एंटर कर देना है जिसको भी आप बनाना चाहते हैं जैसे मैं Example के लिए 1,2,3,4 यहां पर एंटर कर देता हूँ और इसके बाद आपको Submit पर किलिक कर देना है जैसे आप Submit पर किलिक करेंगे तो आपका Login Pin चेंज हो जायागा जैसे कि यहां पर आ रहा है Your Login Pin has been changed successfully तो इसके बाद आपको OK पर किलिक कर देना है तो आप Automatically यहां पर Log Out हो जाएंगे और इसके बाद आपको दुबारा से यहां पर Login करना है तो मैं एक बार आपको Login करके दिखा देता हूँ यहां पर कुछ इस परकार से यहां पर iMobile App को मैं Login कर पा रहा हूँ नए Pin के साथ तो इस परकार से हम iMobile App में Login Pin को Change कर सकते हैं आज की वीडियो में इतना ही और नेक्स वीडियो में हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दवा दें ताकि नेक्स वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे